हेलो फ्रेंड्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो राजस्थान भूगोल से महत्वपूर्ण प्रश्न जो एग्जाम में पूछे जाते हैं उनका कलेक्शन है।
देखते हैं सबसे पहला Question है, राजस्थान का दक्षिण पूर्वी पठारी प्रदेश कितने प्रतिशत भूभाग पर विस्तृत है? तो इसका आंसर है दोस्तों 6.89% पे राजस्थान का दक्षिण पूर्वी पठारी भाग फैला हुआ है। नेक्स्ट है, जरगा चोटी का संबंध किस जिले से है? दोस्तों ये आप याद रखें, चोटियों का ये किस जिले में आती है, किस जिले में आती है। तो जरगा चोटी उदयपुर में आती है, ऊपरमाल जैसे कि मेसा का पठार हो गया, ये चित्तौड़ बेस, बेसोड़गढ़ की तरफ आती है। नेक्स्ट है, अंतरिक्ष मेहमानों की पसंदीदा जगह जहां एक दशक में नौ उल्कापिंड गिरे गए हैं वो थार का रेगिस्तान अंचल है। नेक्स्ट है, अरावली पर्वतमाला की राजस्थान में कुल लंबाई 550 किलोमीटर है। तो नेक्स्ट है, उदयपुर की जयसमंद झील से प्रतापगढ़ तक स्थित पठार जिस नाम से जाना जाता है वह है लसाड़िया का पठार। ये पूछा जाता है ये पठारों के नाम। नेक्स्ट है, सिरोही जिले की अचलगढ़ चोटी की ऊंचाई कितनी है? तो 1380 मीटर इसकी ऊंचाई की है। तो सिरोही जिले में अपन जानते हैं सबसे बड़ी है गुरु शिखर, और उसमें अचलगढ़ का भी इसमें पूछा हुआ है, तो अचलगढ़ की चोटी की लंबाई है 1380 किलोमीटर। नेक्स्ट है, मेसा का पठार जिस पर चित्तौड़गढ़ दुर्ग स्थित है उसकी ऊंचाई कितनी है? तो 615 मीटर इसकी ऊंचाई है और इसका आकार वहल मछली के समान है दोस्तों। नेक्स्ट है, राजस्थान के दक्षिण पूर्वी भाग में स्थित हाड़ौती के पठार का क्या नाम है? तो लावा का पठार इसका आंसर है। नेक्स्ट है, आबू पर्वत खंड किससे निर्मित है? आबू, आबू पर्वत खंड ग्रेनाइट पत्थर से बना हुआ है। पीडमांट का मैदान किस नदी बेसिन में स्थित है? दोस्तों ये पूछा जाता है पीडमांट, ये बनास नदी नदी बेसिन में स्थित है पीडमांट। नेक्स्ट है, किन बालू स्तूपों में सर्वाधिक हानि होती है? तो आंसर है बरखान। नेक्स्ट है, राजस्थान का मानक समय निर्धारित होता है साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर से। राजस्थान में खारे पानी की झीलें सांभर, डिडवाना और पंचपदरा किसके अवशेष है पूछा जाता है, तो तैतीस सागर के अवशेष है ये। नेक्स्ट है, उत्तरी अरावली की सबसे ऊंची चोटी का नाम रघुनाथगढ़ है। तो राजस्थान इजराइल से लगभग कितना गुना बड़ा है, ये इसमें पूछा जाता है बार बार, ये इस देश से कितना गुना बड़ा है, वो जिले के ऊपर भी पूछ लिया जाता है। तो राजस्थान इजराइल से लगभग सत्रह गुना बड़ा है।
और इनकी जिलों की आकृतियां भी पूछ लेते हैं कि भाई उदयपुर जिला किसके समान है, भीलवाड़ा किसके समान है। तो देखो उदयपुर ऑस्ट्रेलिया के समान है, भीलवाड़ा आयताकार है, तो राजसमंद तिलक के आकार का है, और चित्तौड़गढ़ घोड़े की नाल जैसा है। तो आप इन चीजों को ये भी याद रखें साथ साथ। नेक्स्ट है रेड क्लिफ रेखा का अंतिम छोर बाड़मेर का कौन सा गांव है? तो इसका आंसर है वो है शाहगढ़। नेक्स्ट है कौन सा पाकिस्तानी शहर राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा के सर्वाधिक निकट स्थित है? तो इसका आंसर है जैकोबाबाद। नेक्स्ट है मालानी पर्वत राज्य के किन जिले में विस्तृत है? तो ये जालोर और बाड़मेर में स्थित है। नेक्स्ट है रेगिस्तान और समुद्र तट पर भूरे भूरे रेत से बने हुए टीले सैंड ड्यून कहलाते हैं। तो देश के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत भाग मरुस्थल क्षेत्र के अंतर्गत आता है? तो मात्र 12 परसेंट, अगर देश के हिसाब से देखा जाए तो 12 परसेंट और राजस्थान के हिसाब से देखा जाए तो 60 या इकसठ परसेंट के आसपास ये आता है। तो राजस्थान के सर्वाधिक निकट बंदरगाह कांडला है, जहां एनएच पंद्रह का खत्म हो रही है। दोस्तों राजस्थान में सबसे लंबी जो सड़क एनएच है वो पंद्रह है, जो पठानकोट से कांडला गुजरात तक है। तो राजस्थान की कुबड़ पट्टी कहाँ है? तो नागौर अजमेर में फ्लोराइड की मात्रा अधिक होने के कारण यहाँ राजस्थान की कुबड़ पट्टी कहते हैं अजमेर नागौर के जिस क्षेत्र को। नेक्स्ट है तारा बालू का स्तूप किसके निकट मिलते हैं? तो तारा बालू का स्तूप सूरतगढ़ के समीप मिलते हैं। नेक्स्ट Question है कर्नल जेम्स टॉड ने हिंदू ओलंपिक्स किसे कहा है? तो माउंट आबू को कहा है, संतों का शिखर भी है माउंट आबू। जब कर्नल जेम्स टॉड यहाँ आए थे तो संतों को देखा था तपस्या करते हुए, तो गुरु शिखर को इनको संतों का शिखर कहा था। नेक्स्ट है रायसीन पहाड़ी जहां राष्ट्रपति भवन निर्मित है किस पर्वत श्रृंखला का भाग है? तो अरावली, यहाँ पे लगभग अरावली लगभग खत्म हो रही है। नेक्स्ट है विंध्य कगार भूमि किससे निर्मित है? तो विंध्य कगार भूमि बलुआ पत्थर से निर्मित है। राजस्थान में सबसे पहले सूर्योदय कहाँ होता है? तो सिलाना गांव में सबसे पहले सूर्योदय होता है दोस्तों। तो नेक्स्ट Question अपना है नाग पहाड़ किस जिले में स्थित है? तो नाग पहाड़ तारागढ़, तारागढ़ दुर्ग है और वो गढ़ बीडली पहाड़ी पर स्थित है, ये भी अजमेर में ही है। तो अरावली का सर्वाधिक एवं सबसे कम विस्तार किस जिले में है? तो सर्वाधिक विस्तार तो इसका उदयपुर में है, जबकि अजमेर में अरावली का सबसे कम विस्तार है। नेक्स्ट है राज्य के पूर्वी मैदानी भाग में राजस्थान की कितनी प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है? तो दोस्तों इसका आंसर है चालीस परसेंट। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने भूगोल के प्रमुख क्वेश्चनों को देखा। राजस्थान।